हेलो एवरीवन, कैसे हो सब दोस्तों। हमने कल क्वेश्चन time and work के जो मैंने पहली वीडियो थी उसमें आपका बेसिक बताया था कि हम इन क्वेश्चनों को जैसे हमें गिवन होगा, ए किसी काम को इतने दिन में करता है, बी इतने दिन में करता है, मिल के इतने दिन में करते हैं, वो कितने दिन में करेंगे। तो इसके लिए पहली जो वीडियो है उसमें मैंने कुछ बेसिक थ्योरी बताई थी कि हम किसी के भी हमें दिन निकालने हैं तो हमें चाहिए होता है कुल काम और जितने भी लोग हैं उनका एक दिन का काम। मैंने फिर उसके रिलेटेड पहली में थ्योरी, दूसरी में आपके 27 क्वेश्चन करवाए थे। तो आज हम आगे करते हैं। देखो, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक थ्योरी और बता देता हूँ भाई, जो एफिशिएंसी है और टाइम है वो क्या कॉन्सेप्ट होता है। इसके बाद जो मैन वुमेन आते हैं वो क्वेश्चन, भाई इतने आदमी इतनी औरतें इतने बच्चे, तो उसका क्या कॉन्सेप्ट है। तो चलिए डिस्कस करते हैं हम। देखो, अभी तक हमने क्या किया है, जो हमें एक दिन का काम निकाला है वही आपका यहाँ पे अब जो आगे डायरेक्ट क्या होगा, अभी तक हमें दे, दे रखा था कि ए किसी काम को इतने दिन में करता है, बी इतने दिन में, सी इतने दिन में। अभी हमें डायरेक्ट उनका एक दिन का काम दे रखा होगा। देखो, एफिशिएंसी आपकी क्या होती है या अक्षमता, भाई किसी आदमी की अक्षमता कहूं मैं बात, दो है, इसकी अक्षमता और इसकी अक्षमता का अनुपात दो अनुपात पांच है। कहने का मतलब है भाई ये यदि दो काम करेगा तो ये पांच करेगा, ये इनकी एफिशिएंसी होती है। यानी एक दिन में यदि दो करेगा तो ये एक दिन में पांच करेगा। यदि बात कर रहा है घंटे की, एक घंटे में ये दो करेगा तो एक घंटे में ये पांच करेगा। बात कर रहा है सप्ताह की, एक सप्ताह में ये दो करेगा तो ये पांच करेगा। अब ये देखो भाई ए और बी है, मान लो ए किसी काम को सोलह दिन में कर रहा है और बी चौबीस दिन में कर रहा है, यानी जो दिन है इनके वो सोलह अनुपात चौबीस ये दिन है। यानी इनकी यदि मैं रेशो की बात करूंगा आठ दूनी सोलह, आठ तीय चौबीस। जब हम इनका एलसीएम लेते हैं कुल काम अड़तालीस आ गया, तो सोलह तीय अड़तालीस और चौबीस दूनी अड़तालीस। जो ये है ये इनकी अक्षमता या फिर एक दिन का काम होती है। यदि ये सोलह दिन में कर रहा है, ये भी ये चौबीस दिन में कर रहा है। यदि ये घंटों में कर रहा होता, ये सोलह घंटे ये चौबीस घंटे, तो यहाँ पे इनका एक घंटे का काम आ जाता है, यानी अक्षमता। ये देखो भाई दिन का अनुपात इतना था तो अक्षमता का अनुपात का तीन अनुपात दो आया है। कहने का मतलब है कि जब भी हमें दिन दे रखे हो और एफिशिएंसी का रेशो निकालना हो, अक्षमता का रेशो निकालना हो, तो जो दिन का रेशो होता है अक्षमता का रेशो उससे उल्टा होता है।
ए और बी है, यदि मैं बोलूं इनके जो दिन काम करने का रेशो है वो तीन अनुपात पाँच है, तो जो इनकी अक्षमता का अनुपात है वो क्या होगा, आप कहेंगे पांच रेशो तीन। ये क्यों होता है, ये इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है। भाई देखो, जब भी हम किसी काम में आदमियों की संख्या बढ़ा देते हैं तो दिन हमारे कम हो जाते हैं, और आदमियों की संख्या जैसे ही घटेगी दिन बढ़ेंगे, यानी जो इनका रिलेशन है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है। देखो अक्षमता तीन अनुपात पांच थी, जो हमारे पास मेथड है, यानी इनको हम उल्टा कर देंगे, तो यानी एक बटा तीन अनुपात एक बटे पांच, हम क्या करते हैं इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो पांच अनुपात तीन आ जाएगा। या फिर आप इनको इनके एलसीएम से गुणा कर दो, देखो एलसीएम पंद्रह होगा तो एलसीएम से गुणा कर दो, तीन पंजे पंद्रह, पांच ये पंद्रह, बात वही आएगी। जब बात करेगा वो तीन की, भाई तीन लोग हैं, इनके समय का अनुपात आपका दो अनुपात तीन अनुपात चार है, तो इनकी अक्षमता का अनुपात बताओ। देखो जब भी दो की बात करेगा तो जो भी समय का अनुपात होगा उसको जस्ट उल्टा करके लिख देंगे, लेकिन तीन के केस में क्या हो जाएगा, तो जब इसको उल्टा करेंगे एक बटा तीन एक बटे चार, अब क्या है इनके एलसीएम से हम गुणा करते हैं, बारह से गुणा कर दो, दो तीन चार का एलसीएम कितना होगा बारह, तो दो छीके बारह, तीन चौके बारह और चार तीये बारह, तो उस केस में हम ऐसा करेंगे। या फिर आपको एक और मेथड बता दूं, भाई देखो हमें दो अनुपात तीन अनुपात चार दे रखा है समय या अक्षमता, और हमें दूसरी चीज निकालनी है, तो जब ए को निकालेंगे तो ए को छिपा लो और जो बाकी बच गए उनकी गुणा कर दो, तीन चौके बारह रेशो। बी का निकालेंगे, बी पे हाथ रख लो, बाकी दो की गुणा कर दो आठ। सी का निकालेंगे, सी पे हाथ रख के बाकी दो ही गुणा छः। अब ये कट रहे हैं दो पे, दो छः बारह, दो चौके आठ, दो तीन छः, यानी जो ये है वो यही आ जाएगा। अब यहाँ से आपका क्वेश्चन किस टाइप के देगा वो देखो, या फिर वो आपको ऐसे दे रखा है भाई ए और बी है, जो ए की अक्षमता है वो बी से चालीस प्रतिशत अधिक है, यानी इसकी ये एक दिन में सौ काम करेगा तो इससे चालीस प्रतिशत अधिक, यानी ये एक सौ चालीस करेगा, क्योंकि सौ का सौ परसेंट हंड्रेड परसेंट कितना होता है आपका हंड्रेड है, वो आप में हंड्रेड परसेंट है, मान लो हंड्रेड हंड्रेड की वैल्यू हंड्रेड परसेंट है, एक की वैल्यू एक परसेंट होगी। अब चालीस परसेंट ज्यादा है तो यानी चालीस ज्यादा हो गया तो एक सौ चालीस हो गया। जब इनको काटेंगे तो सात अनुपात पाँच आएगा। देखो परसेंटेज में आप सभी को पता होगा भाई जो चालीस प्रतिशत है, चालीस प्रतिशत को यदि मैं बिन की फॉर्म में बनाऊं तो बिन की फॉर्म में बनाने के लिए बटे हम सौ करते हैं, तो बीस दूनी चालीस, बीस पंजे सौ। देखो अब जो ये दो आया है ये इस पांच का चालीस प्रतिशत होता है। क्यों? क्योंकि हमने ऊपर और नीचे वाली संख्या को देखो, जैसे सौ था, सौ का चालीस प्रतिशत कितना होगा चालीस। यदि मैं ऊपर नीचे वाली संख्या को किसी एक संख्या से काट दूं तो जो संख्या आएंगी उसमें भी यही रेशो मेंटेन होगा, यानी जो आपका पांच होगा, पांच का चालीस प्रतिशत देख लो तो इससे ये कट गया, पाँच दूनी दस और दो दूनी चार, यानी पाँच का चालीस प्रतिशत दो होगा। अब यदि मैं कह दूं कि ए की एफिशिएंसी बी से चालीस प्रतिशत ज्यादा है, देखो बी की यदि पांच है, चालीस प्रतिशत ज्यादा का मतलब है, तो ए की एफिशिएंसी इससे इसका चालीस प्रतिशत ज्यादा है, तो पांच का चालीस प्रतिशत कितना होता है, दो, तो यानी दो ज्यादा है, आप कहेंगे इसकी क्षमता सात। यदि मैं कहूं कि जो ए की क्षमता है बी की क्षमता से चालीस प्रतिशत कम है, यानी इसकी अक्षमता पांच है, तो चालीस प्रतिशत इसका पांच का चालीस प्रतिशत हो गया दो, यानी दो कम है, यानी ये तीन है। वो ऐसे सोल्व करना है। आगे इसमें कैसे देगा क्वेश्चन, भाई ए और बी है, इनकी क्षमता का अनुपात दो अनुपात तीन है। और देखो जब भी हमें अक्षमता का अनुपात पता लग गया तो आपको क्वेश्चन ऐसे दे, दे सकता है, ए किसी काम को, यानी A can do a work in ten days, दस दिन में कर सकता है, तो बताओ बी कितने दिन में करेगा और ए प्लस बी कितने दिन में करेंगे। दूसरा दे सकता है बी किसी काम को मान लो दस दिन में कर सकता है, तो ए कितने दिन में करेंगे, ए प्लस बी कितने दिन में करेंगे। तीसरा दे सकता है ए प्लस बी किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं, तो ए कितने दिन में करेगा, बी कितने दिन में करेगा। देखो हमें ये दे रखा है अक्षमता का अनुपात, एफिशिएंसी का। अगला क्वेश्चन इसमें कैसे बना सकता है, वो आपको यहाँ समय दे देगा और यहाँ पे आपको अक्षमता दे देगा। तो हमें पता है समय का रेशो और एफिशिएंसी का रेशो उल्टा होता है, या फिर एफिशिएंसी का देकर समय का दे देगा। देखो ए और बी यहाँ पे दिन दे रखे हैं, तो एफिशिएंसी को जब हम कंपेयर करेंगे तो ये कहेंगे भाई एक, एक दिन में दो काम करता है तो बी तीन करता है, तो ए पूरा काम दस दिन में कर सकता है, यानी ए एक दिन में दो काम कर सकता है, पूरा काम दस दिन में कर दिया, तो जो केस नंबर वन है यानी ये वाला, ये वाला केस, तो इसमें पूरा काम कितना आ गया, आप कहेंगे भाई एक दिन में दो करता है और दस दिन में पूरा काम कर दिया, तो पूरा काम आ गया बीस। अब अगला क्वेश्चन ये होगा बी उस काम को कितने दिन में करेगा, बी का एक दिन का काम तीन है तो बी कितने दिन लेगा, बीस बटे तीन दिन। अब ए प्लस बी मिलकर कितने दिन में करेंगे, पूरा काम बीस है, ए प्लस बी मिलकर एक दिन में पांच करेंगे तो चार दिन में। यानी हमें एफिशिएंसी देकर किसी का भी या फिर दोनों के ये दे रखा हो, ये इसको इतने दिन में करेंगे, तो हम इंडिविजुअली किसी के भी दिन निकाल सकते हैं कि वो अकेला कितने दिन में करेगा। जैसे बी है, बी उस काम को दस दिन में कर सकता है, बी का एक दिन का काम तीन है, दस दिन में पूरा कर दिया, तो जो सेकंड केस है इसमें आपका पूरा काम था यानी तीन गुणा दस तीस। अब कह रहा है ए कितने दिन में करेगा, देखो ए का एक दिन का काम दो है, तो ए इसको कितने दिन में करेगा, तीस बटे दो पंद्रह। ए प्लस बी इस काम को कितने दिन में करेंगे, कुल काम आपका तीस है, इसको ए प्लस बी से करवाना है और दोनों एक दिन का काम पांच है, तो ये छह दिन। तीसरा है केस नंबर तीन, एफिशिएंसी दे रखी है, क्या रखा है ए प्लस बी किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं। देखो ए का एक दिन का काम दो है, बी का तीन है, यानी दोनों का एक दिन का काम पांच है और इन्होंने दस दिन में पूरा कर दिया, तो यहाँ आपका जो कुल काम है वो हो जाएगा इस केस में पचास। कह रहा है ए कितने दिन में करेगा, ए का एक दिन का काम दो है तो ए के दिन आ जाएंगे पचास बटे दो पच्चीस, और बी कितने दिन में करेगा, एक बी का एक दिन का काम तीन है तो पचास बटे तीन। यानी आपको एफिशिएंसी देकर ये दे रखा हो ये इतने दिन में करेगा तो आप वहां से निकाल सकते हो, या फिर आपको परसेंटेज में देगा, भाई ए की एफिशिएंसी बी से साठ परसेंट कम है, पच्चीस परसेंट ज़्यादा है, पैंतीस परसेंट कम है, तो परसेंटेज को बिन की फॉर्म में देख लो। जैसे मैं कहूँ पैंतीस परसेंट है तो पैंतीस बटे सौ करेंगे यदि हम तो सात बटे बीस, यानी ए की अक्षमता बी से पैंतीस प्रतिशत कम है। देखो बीस का पैंतीस प्रतिशत सात होगा, यानी बी यदि बीस है तो इससे सात कम तेरह होगा। बोल देता इससे पैंतीस प्रतिशत ज्यादा है तो ये बीस हो जाता, तो ये सत्ताईस हो जाता। तो आपको ये ध्यान रखना है। या फिर इसको सौ कर लो, इसको एक सौ पैंतीस कर लो, जब काटोगे तब भी बीस रेशो सत्ताईस का रेशो ही मेंटेन होगा, क्योंकि जो वहां आप कॉमन लेके काटोगे वही आपने यही काटा है। नेक्स्ट है तीसरा टाइम कैसे देगा, देखो ए रेशो बी है मान लो, इनकी आपको एफिशिएंसी या फिर अक्षमता का अनुपात दे दिया तीन अनुपात पांच, और ये बोल देगा अब बी है काम को बीस दिन, बी काम को ए से बीस दिन पहले खत्म करता है। पहला केस ये। दूसरा केस ए और बी मिलकर काम को बीस दिन में खत्म करते हैं। तीसरा केस ए काम को बारह दिन ज्यादा समय में पूरा करता है।
बी काम को ए से 20 दिन पहले खत्म करता है, तो बताओ ए ने कितने दिन में खत्म किया, बी ने कितने दिन में खत्म किया। ऐसे ही ए प्लस बी मिलकर काम को 20 दिन में खत्म करते हैं, तो ए अकेला कितने दिन में करेगा, बी अकेला कितने दिन में करेगा। ए काम को 12 दिन ज्यादा समय में पूरा करता है बी से, ए काम को यहाँ बी से 12 दिन ज्यादा समय में पूरा करता है, तो बताओ बी कितने दिन में करेगा, ए कितने दिन में करेगा, दोनों मिलकर कितने दिन में करेगा। देखो जब बात करें आपकी एफिशिएंसी की तो हमें डेज चाहिए है कितने दिन, लेकिन जब आपको डेज का डिफरेंस दे रखा हो तो डिफरेंस हम सिर्फ डेज से ही निकाल सकते हैं। जैसे देखो एफिशिएंसी की एक क्षमता ये दे रखी थी, जब आपको पता है कि जो डेज होंगे या दिन होंगे उनकी अक्षमता क्या होगी, इसका उल्टा, यानी पांच रेशो तीन। अब ये देखो अब दिन की रेशो आ गई, यानी ये 5 दिन में करेगा तो ये 3 दिन में। मैं केस 1 ले रहा हूं, बी काम करने, बी काम को ए से 20 दिन पहले खत्म करता है। देखो ये 3 दिन में खत्म, ये 5 दिन में खत्म करेगा तो ये 3 दिन में, तो यानी कितने दिन पहले करेगा, 2, और 2 की वैल्यू एक्चुअल में दे रखी है 20, एक की वैल्यू हो जाएगी 10 और 5 की हो जाएगी 50, 3 की हो जाएगी 30। यानी ए अकेला काम को 50 दिन में करता है, बी 30 दिन में। यही पूछा था ए अकेला कितने दिन में करेगा, बी कितने दिन में करेगा। अब पूछे दोनों कितने दिन में मिलके करेंगे, तो पहले वाला क्वेश्चन हो गया ए 50 दिन में करता है, बी 30 दिन में, दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे, इनका एलसीएम ले लो 50 और 30 का, यानी 150 आ गया, ये 3 आ जाएगा, यहाँ पे 5 आ जाएगा। जब मिलके बात करेंगे तो 150 बटे दोनों का दिन का काम 8, इतने दिन में करेंगे। दूसरा केस क्या कह रहा है, कह रहा है ए प्लस बी मिलकर काम को 20 दिन में कर सकते हैं। ये आपका जो पहले वाला केस है वो है। देखो जब मिलके करेंगे तो हमें एफिशिएंसी की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि एक दिन में इसने 3 किया, इसने 5 किया, तो एक दिन में 8 काम किया है, 20 दिन में पूरा कर दिया तो काम था 20 गुणा 8 160। ए कितने दिन में करेगा, 160 बटे 3 और बी 160 बटे 5। तीसरा है ए काम को बी से 12 दिन ज्यादा समय में करता है। यहाँ पे देखो ये कितने दिन ज्यादा समय, यहाँ पे कम था, ये उसका उल्टा है। देखो 2 की वैल्यू यानी ये इससे 2 दिन ज्यादा समय लेगा, तो 2 की 12 है, 1 की 6 है, 1 की 6 होगी तो 3 की 18 होगी और 5 की 30 होगी, यानी ए 30 दिन में कर रहा है, बी 18 दिन में कर रहा है। तो इसमें आगे कॉन्सेप्ट है आपका मैन, वुमेन और चिल्ड्रन का। तो चलो वो और एक बार समझा देता हूं मैं।
देखो अब आगे आपके क्वेश्चन कैसे आएंगे भाई, आपके ऐसे आएंगे। देखो मैन वुमेन आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, M one D one T one, M one D one T one is equal to M two D two और टी टू। एक तो ये पढ़ा होगा। एक दूसरा जो आपका Work होता है, यदि आदमी और दिन दे रखे हैं, यानी बीस आदमी एक दिन को बारह दिन में करते हैं, तो M one D one is equal to M two D two. तीसरा आपने ये पढ़ा होगा M one D one T one by W one is equal to M two D two T two by W two. देखो ये फॉर्मूले कहाँ से बने हैं, क्यों बने हैं, वो हम समझेंगे। देखो भाई मान लो हमें दे दिया ए है वो किसी काम को पांच दिन में करता है और बी है वो उस काम को दस दिन में करता है। मुझे ये बताओ भाई काम वही है, ए ने पांच दिन में काम किया, यानी ए मैं मान लूं ए एक दिन में ए ही काम करता है, ए का मान कुछ भी हो सकता है, तो पांच दिन में इसने पूरा काम कर लिया। और यही काम आपका बी ने, बी का एक दिन का काम बी है, बी ने दस दिन में पूरा किया है, तो बी ने दस दिन में। तो यहां पे देखो ए ने पांच दिन में किया है, बी ने दस दिन में किया है, और ये काम बराबर है। दूसरा जो पॉइंट है वो देखो भाई, ए है वो एक दिन में दो घंटे काम करता है और पांच दिन में काम खत्म कर देता है, यानी ए है दो घंटे काम करता है, तो मैं मान लूं भाई ए का एक घंटे का काम ए है, यानी यहाँ पे मैंने ए का एक घंटे का काम ए मान लिया। एक दिन में दो घंटे काम किया और पांच दिन काम पूरा कर दिया। वही आपका बी है एक दिन में तीन घंटे लेता है और काम चार दिन में खत्म कर देता है। तो यानी अब यहां से ए और बी देखो ये टोटल काम हो गया, ये टोटल काम हो गया, ये यहाँ पे एम वन डी वन है और यहाँ पे M one D one T one है, M two D two T two है। और जो ए और बी है आपका जो मैन वुमेन जो भी होगा उसकी एफिशिएंसी होती है, यदि घंटे दे रखे तो घंटे में, दिन दे रखे हैं तो दिन की। यहाँ दिन दे रखे थे तो मैंने एक दिन की मान ली, यहाँ पे एक घंटे दे रखे तो घंटे की मान ली। एफिशिएंसी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा भाई, जब जब दिन में कंपैरिजन करेंगे जब भी वही एफिशिएंसी पर घंटे निकालेंगे तब भी वही एफिशिएंसी रहेगी। अब हम ये क्यों करते हैं M one D one T one by W one? देखो Work है पहला वो हो गया आपका M one D one T one, यानी ये टोटल काम हो गया आपका। मैंने काम मान लिया, ए एक घंटे में ए काम करता है, दो घंटे में दो ए करेगा, पाँच दिन में एक दिन में दो ही घंटे काम किए तो दो ए काम किया तो पाँच दिन में दो ए इंटू पाँच, यानी ये टोटल काम हो गया आपका। अब हम क्या करते हैं, आगे आपका जो काम है वो दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पाँच गुणा आदमी बढ़ा देते हैं तो काम बढ़ा देते हैं। तो उस केस में क्या होगा, देखो यहाँ पे ये Work है, इसको यदि मैं डब्ल्यू वन से डिवाइड कर दूं, भाई ये अपना Work डब्ल्यू वन था, तो जब मैंने काम को डब्ल्यू वन टोटल Work से डिवाइड कर दिया तो आपकी रेशो आ गई वन। अब ऐसे ही दूसरे केस में मुझे नहीं पता आदमी और ज्यादा थे, दिन कम थे, तो उन्होंने जैसे तैसे काम हो सकता है पांच गुना हो, तो M two D two T two by W two. यदि इनके भी मैंने Work को टोटल Work जो उन्होंने किया उससे डिवाइड कर दिया तो यहाँ भी एक आएगा। तो इसलिए हम एक को एक से कंपैरिजन करते हैं, वहां से ये फॉर्मूला आपका डिराइव हुआ है। तो आइए इसके क्वेश्चन करते हैं और समझते हैं इसको। नेक्स्ट है, देखो ये कह रहा है, ये कह रहा है भाई जो ए बी सी की कार्य क्षमता है, A ratio B ratio C, उसकी दो रेशो तीन रेशो पांच है, यानी क्षमता या फिर एफिशिएंसी। और एक साथ काम करते हुए काम को छह दिन में पूरा कर सकते हैं, यानी अक्षमता आपकी होती है वन डे Work, एक दिन का काम। यदि आपके दिन दे रखे हैं, घंटे दे रखे हैं तो एक घंटे का Work. देखो एक घंटे एक दिन में ये दो करेगा, तीन करेगा, पांच करेगा। कह रहा है एक साथ काम करते हुए छह दिन में पूरा कर सकते हैं। एक दिन में इन्होंने तीन और दो पांच और पांच दस, दस काम किया, छह दिन में काम पूरा कर दिया। एक दिन में दस, छह दिन में साठ काम, यानी साठ काम ही था। अब कह रहा है ए अकेला बीस परसेंट काम को कितने दिन में पूरा करेगा? भाई साठ है, इसका बीस परसेंट काम पूरा करवाना यानी बीस बटे सौ। परसेंटेज जब आप कर लोगे, जब आप सीधा लिखोगे यहाँ एक बटे पांच, क्योंकि बीस परसेंट क्या होता है एक बटे पांच। और ए पूरा कर रहा है, ए का एक दिन का काम दो है तो इतने दिन में पूरा करेगा। इससे ये गया, इससे ये गया, दो से दो, तो आपका आ गया छह दिन, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट है, ये कह रहा है ए बी सी की कार्य क्षमता वो दो अनुपात पांच अनुपात तीन है। एक साथ काम करते हुए वे एक काम को सत्ताईस दिन में पूरा कर सकते हैं। सबसे पहले तो कुल काम निकाल लो। देखो ए का एक दिन का काम दो है, इसका पांच है, एक तीन है। एक दिन में दो और पांच सात और तीन दस करेंगे ये, और सत्ताईस दिन में काम पूरा कर दिया तो कुल काम था दो सौ सत्तर। अब कह रहे हैं बी और सी मिलकर कार्य का चार बटे नौ भाग, तो दो सौ सत्तर का चार बटे नौ भाग ये आ गया। अब कह रहा है बी और सी मिलकर, जब बी और सी मिलेंगे तो एक दिन में कितना काम करेंगे आठ, तो ये काम कितने दिन में करेंगे, कितने दिन आगे, नौ पे तीस हो गया, चार दूनी आठ, दो पे पंद्रह, ये आपका आंसर है।
आई थिंक यहाँ पे पंद्रह आएगा। ये आपका आंसर है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कह रहा है एक निश्चित कार्य को करने के लिए ए और बी वैकल्पिक दिनों में कार्य करते हैं। देखो ये वाला क्वेश्चन आपका कब का है, SSC CGL 7 जून 2019 का, और यही क्वेश्चन आपका CGL 13 तारीख को जो आपकी फर्स्ट शिफ्ट हुई थी उसमें पूछा गया था, यानी cgl 2020 के pre में, और यही cgl 2019 की pre में पूछा गया था। तो काफी क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं। देखो किसी काम को करने के लिए ए और बी है वो अल्टरनेट डेज में काम करते हैं, बिगिनिंग विद बी, यानी पहले दिन बी करेगा फिर ए, फिर बी करेगा फिर ए, बी ए, बी ए, ऐसे काम करते हैं। अब कह रहा है बिगिनिंग विद बी, पहले दिन बी काम करता है। ए अकेले काम को 48 दिन में पूरा कर सकता है यदि कार्य 11 से 1/3 दिन में पूरा हो जाता है। देखो 11 दिन में पूरा हुआ यानी 11 से 1/3 दिन, पहले दिन बी ने किया, दूसरे दिन इसने, तीसरे दिन इसने, चौथे दिन, पांचवें दिन, छठे, सातवें, आठवें, नौवें, दसवें। अब ग्यारहवें दिन किसका नंबर आ गया, बी का, लेकिन काम पूरा खत्म नहीं हुआ है, यानी जो ए है फिर अब आपका 1/3 दिन और काम करेगा। अब यहां से निकाल लो भाई बी ने कितने दिन काम किया हुआ, आप कहेंगे बी ने 6 दिन काम किया है, और ए ने कितने दिन काम किया है, 5, यानी 5 से ही 1/3 दिन, यानी 16/3 दिन। अब यहां से ये देखो, देखो ए और बी है, अब वो एक दिन छोड़ के एक दिन काम करते हैं। मुझे ये बताओ, चाहे वो एक दिन छोड़ के एक दिन काम करें, भाई दो बंदे हैं उनको कुछ लड्डू खाने हैं, अब ए खा रहा है बी खा रहा है। अब मैं क्या कह रहा हूं कि भाई दोनों को, जैसे पहले दिन इसने खाया, दूसरे दिन इसने खाया, तीसरे दिन इसने खाया, चौथे दिन, कितने ही दिन खाए वो, लेकिन लड्डू तो उतने ही खाएंगे जितने वो खा रहे हैं। भाई ये 15 खा रहा है तो ये 20 खा रहा है। यदि मुझे ये पता लग जाए कि इसने कितने लड्डू खाए हैं तो मैं पता लगा सकता हूं कि भाई इसके हिस्से में कितने आए होंगे। देखो ए है, ए ने 16/3 दिन काम किया है और ए पूरा काम 48 दिन में खत्म कर देता, यानी बी ने इन 16/3 दिन में कितना भाग किया है, तो ए ने कितना भाग किया होगा, आप कहेंगे 16/3 बटे अड़तालीस, एक बटे अड़तालीस होता है। देखो सोलह तीय अड़तालीस, यानी आ गया एक बटा नौ भाग। अब बचा कितना, बच गया आठ बटे नौ भाग। ये आठ बटे नौ भाग किसने किया होगा, बी ने।
भाई काम है मुझे तो अब एक दिन छोड़ के करें या फिर डेली मिल के करें, यदि मुझे तो सिर्फ एफिशिएंसी से मतलब है, भाई एफिशिएंसी तो वही रहेगी। भाई ए एक दिन में तीन लड्डू खाता है, उसको अकेले खिला दो या बी के साथ मिलके खिला दो, वो तीन ही खाएगा। अब ए है उसको अल्टरनेट डेज पे काम करवा दो या लगातार काम करवा दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ए इतने दिनों में, यानी ए ने इतने दिनों में काम का एक बटे नौ भाग ही किया है, चाहे उसको बी के साथ करवा लो या अकेले करवा लो, जब वो इतने दिन काम करेगा तो इतना भाग करेगा, यानी बचा आठ बटे नौ भाग ये किसने पूरा किया है, या कहेंगे आप बी ने पूरा किया है, कितने दिन में, छह दिन में। तो बी पूरा काम कितने दिन में करेगा, तो बी पूरा काम करेगा छह गुणा नौ बटे आठ, उस साइड जाके पलट जाएगी। तो कह रहा है तो बी उस कार्य का चार गुणा, यानी बी उस काम को पूरा करेगा इतने दिन में, और चार गुणा की बात करें तो गुणा चार, चार दूनी आठ, दो तीय छह, नौ तीय सत्ताईस, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कह रहा है ए इज चालीस percent more efficient than B. देखो चालीस परसेंट मैंने बताया था, चालीस परसेंट आपका होता है दो बटे पांच, और पांच का चालीस परसेंट होगा दो, यानी ए इज चालीस परसेंट मोर एफिशिएंट देन बी। भाई ए है वो बी से चालीस परसेंट अधिक कुशल है, यानी ये पांच है तो ये आपका कितना होगा सात, और सी है वो बीस परसेंट लेस एफिशिएंट है बी से। बीस परसेंट क्या होता है एक बटे पांच, यानी बी पांच है तो सी आपका इससे एक कम है तो ये चार। कई बार ये ऐसे हो जाता है भाई, इसकी रेशो दो रेशो तीन आ गई, ये चार रेशो पांच आ जाती है। तो उस केस में तीनों की रेशो मेंटेन करने के लिए देखो खाली गैप यहाँ है, इनके पड़ोसी भर देते हैं, तो यानी आठ रेशो बारह रेशो पंद्रह आ जाती है उनकी एफिशिएंसी। या आगे क्वेश्चन आएंगे या फिर हम रेशो प्रोपोर्शन में करेंगे। देखो ये एफिशिएंसी आ गई। अब एक साथ काम करते हुए काम को पांच दिन में कर सकते हैं। जब एक साथ काम करेंगे ये सात और पांच बारह और चार सोलह, जब एक साथ काम करेंगे तो एक दिन में सोलह काम करेंगे और पांच दिन में कर दिया, यानी काम था हमारा अस्सी। अब कह रहा है कितने दिन में ए अकेला सत्तर परसेंट काम करेगा, तो इसका सत्तर परसेंट, सत्तर बटे सौ, ए अकेला करेगा तो ए का एक दिन का काम सात है, तो ये आंसर आ जाएगा। इससे ये गया, इससे ये बच गया आठ, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखो ये कह रहा है अठारह आदमी किसी काम को नौ दिन में कर सकते हैं, यानी मैंने बताया था एक आदमी का एक दिन का काम एक मान लो, अठारह आदमी कितना करेंगे अठारह, और नौ दिन में पूरा कर दिया, ये नौ हो गया। After how many, after they they have work for five days, यानी अठारह आदमी किसी काम को नौ दिन में कर सकते थे, अठारह आदमी ने पांच दिन काम कर लिया। देखो एक आदमी का एक दिन का काम एक है, अठारह आदमी, अठारह आदमी कितने दिन में कितना काम करेंगे एक दिन में, आप कहेंगे अठारह। एक आदमी एक करता है, अठारह आदमी अठारह करेंगे, नौ दिन में काम पूरा करते हैं, तो इतना काम था। अब इन अठारह आदमियों ने पांच दिन ही काम कर दिया, यदि मैं पूछूं कितना काम बच गया तो आप कहेंगे अठारह आदमियों का चार दिन का काम बच गया। भाई पूरा अठारह आदमी नौ दिन में कर सकते, अठारह आदमी ने पांच दिन काम किया तो अठारह आदमियों का चार दिन का काम बच गया। अब कह रहा है पांच दिन काम कर दिया तो छह आदमी और आ गए, यानी ये काम को पूरा करने के लिए अब आदमी हो गए चौबीस। पहले एक दिन एक आदमी एक, एक दिन में एक काम कर रहा था, अब काम एक दिन में कितना होने लग गया चौबीस, तो दिन घट जाएंगे। तो अब कह रहा है दिन कितने लेंगे, तो मान लो अब एक्स दिन ले रहे हैं, तो हमें एक्स का मान निकालना है, इसके नीचे ले आओ, अठारह इंटू चार बटे चौबीस, चार छः चौबीस, छः दिए अठारह, यानी मान आ गया तीन दिन। ये आपका आंसर। नेक्स्ट कह रहा है भाई ए बी सी है, उनकी अक्षमता सौ पांच रेसो आठ है, एक साथ काम करके वे किसी काम को बयालीस दिन में कर सकते हैं। सात और पांच बारह, बारह और आठ बीस, यानी एक दिन का काम बीस है, बयालीस दिन में इन्होंने काम कर दिया, तो टोटल काम हो गया आठ सौ चालीस। अब कह रहा है बी और सी Work टुगेदर फॉर इक्कीस दिन, यानी बी और सी, देखो बी और सी का एक दिन का काम तेरह होगा, इन्होंने इक्कीस दिन काम कर लिया, तो काम हुआ कितना है, तेरह एकम तेरह और तेरह दूनी छब्बीस और एक सत्ताईस, यानी दो सौ तिहत्तर काम इनका हो गया। दस में तीन गया सात और तेरह में से सात गया छः, सात में से दो गया पाँच, यानी इतना काम आपका बच गया। अब कह रहा है the remaining was completed by A alone, यानी अब ये बचा हुआ काम ए ने पूरा किया है। ए का एक दिन का काम सात है, कितने दिन में काम पूरा करेगा, सत्तू अठू छप्पन, सात एक सात दिन में, इक्यासी दिन में। तो कह रहा है पूरा काम कितने दिन में खत्म हुआ, देखो इक्यासी दिन तो अब इन्हें काम खत्म किया है और इन्होंने मिलकर इक्कीस दिन उन्होंने काम किया था, यानी पूरा काम खत्म हुआ एक सौ दो दिन में। ये आपका आंसर है सी। नेक्स्ट है, ये कह रहा है एक किसी कार्य का चालीस प्रतिशत भाग छह दिन में कर सकता है। मैंने बताया था जब भी परसेंटेज आए तो उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दो। देखो चालीस परसेंट का मतलब होता है दो बटे पांच, यानी चालीस बटे सौ करेंगे तो बीस दूनी चालीस, बीस पंजे सौ, यानी ए है वो किसी काम का दो बटे पांच भाग छह दिन में कर रहा है, तो ए पूरा काम कितने दिन में करेगा, देखो कैसे करेंगे, छह गुणा पांच बटे दो या फिर दो तीय छह और पांच की गुणा होगी पंद्रह, या फिर आप ऐसे करो, छः गुणा पाँच बटे दो, तो ये छः पाँच ये पंद्रह। अब कह रहा है B can do thirty percent of the same work, B है थर्टी परसेंट आपका क्या होगा, तीन बटे दस, क्योंकि तीस बटे सौ करेंगे जीरो से जीरो कट जाएगी। बी है वो तीन बटा दस भाग कितने दिन में पूरा कर रहा है, तीन दिन में। बी पूरा काम कितने दिन में करेगा, तो तीन गुणा दस बटे तीन, ये आपका आ जाएगा दस दिन। देखो ये था, ए पूरा काम को पंद्रह दिन में कर रहा है, बी पूरा काम को दस दिन में कर रहा है। तो अब ये बिल्कुल पहले वाला क्वेश्चन हो गया, एलसीएम तीस आ जाएगा, इसका एक दिन का काम दो हो जाएगा, इसका तीन। अब कह रहा है उन्होंने एक साथ काम शुरू किया लेकिन बी ने दो दिन के बाद काम छोड़ दिया, यानी इन्होंने दो दिन तो काम किया ही है, एक दिन में पांच करेंगे, दो दिन में दस, यानी तीस में से दस काम कर दिया, बच गया बीस। अब क्या हुआ है, बी ने दो दिन के बाद छोड़ दिया, बी चला गया, तो पूरे काम को कितने दिनों में पूरा किया गया, यानी ये बचा हुआ काम है अब ए ने पूरा किया है, ए एक दिन में दो करता है तो ये काम कितने दिन में करेगा, दस दिन में। कह रहा है पूरा काम एंटायर Work कितने दिन में कंप्लीट हुआ है, देखो उन्होंने दो दिन तक वहां काम किया था और ए ने दस दिन यहाँ काम किया है, तो पूरा काम हुआ है बारह दिन में। कई बार हम एग्जाम में गलती कर देते हैं, दस पे टिक कर देते हैं जल्दबाजी में, ये नहीं देखते हैं कि बचा हुआ काम पूछा गया है या फिर पूरा काम। नेक्स्ट है, ये कह रहा है भाई किसी निश्चित संख्या में व्यक्ति, किसी निश्चित संख्या में व्यक्ति एक दिन में नौ घंटे काम करते हुए एक काम को चौंतीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। यानी कुछ व्यक्ति हैं, मान लो भाई व्यक्ति हैं एक्स, ये एक दिन में नौ घंटे काम करते हैं। मान लो एक्स व्यक्ति एक दिन में एक्स घंटे काम करते हैं, सॉरी एक्स ही काम करते हैं। भाई एक आदमी एक दिन में एक काम करता है तो एक्स आदमी एक दिन में एक्स काम करेंगे। अब घंटे दे रखे हैं तो घंटे में मान लो एक आदमी एक दिन में एक घंटा काम करता है तो एक्स आदमी एक दिन में कितने काम करेंगे, एक्स करेंगे। तो नौ घंटों में कितना करेंगे, एक्स गुणा नौ, और चौंतीस दिनों में काम खत्म कर दिया। यदि व्यक्तियों की संख्या में चालीस प्रतिशत की कमी हो जाती है, देखो चालीस प्रतिशत मैंने बताया था दो बटे पांच, देखो जो आपका time and work है यदि इसमें परसेंटेज देगा तो चालीस प्रतिशत साठ प्रतिशत इसी के आसपास घुमाएगा, तो चालीस प्रतिशत दो बटा पांच है, दो चालीस प्रतिशत की कमी यानी टोटल पांच है तो उसका चालीस प्रतिशत कितना होगा, दो होगा, और इसकी कमी हो जाएगी जब दो की कमी तो कितना बच जाएगा, तीन बटे पांच बच जाएगा। देखो x था, x का चालीस प्रतिशत घट गया तो x का कितने प्रतिशत बच गया, आप कहेंगे साठ प्रतिशत बच गया।
तीन बटे पाँच बच गया। या फिर यहाँ से पाँच था, इसका चालीस प्रतिशत की कमी होगी, यानी दो की कमी होगी, तो कितना बच गया? तीन, तीन बच गया, तो कितना भाग? तीन बटे पाँच किसी चीज का। तो देखो अब, अब आदमी हो गए तीन बटे पाँच एक्स, क्योंकि चालीस प्रतिशत की कमी होगी। तो शेष व्यक्तियों को इक्यावन दिन में काम पूरा करना है, कितने घंटों की? गुणा घंटे, यानी M one D one T one is equal to M two D two T two. M one यहाँ एक्स है, जो एम टू है वो चालीस प्रतिशत कम है इससे, यानी इसका साठ प्रतिशत है। अब देखो जो कट रहा है वो काट दो, एक्स से तो एक्स कट जाएगा, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह तीये इक्यावन। अब और कुछ कट रहा है, देखो तीन तीये नौ और पांच इस साइड आ जाएगा दस, ये आपका आंसर आ जाएगा घंटे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कह रहा है भाई किसी काम, एक निश्चित काम करने के लिए एक्स और वाई है, इनकी जो अक्षमता है उसका अनुपात पांच अनुपात चार है। एक साथ काम करते हुए वे उस काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो कुल काम यदि मैं पूछूं, एक दिन में नौ किया है तो दस दिन में पूरा कर दिया, तो कुल काम आपका नब्बे था। अब वाई अकेले काम शुरू करता है और पांच दिन के बाद काम छोड़ देता है। जब वाई एक दिन में काम स्टार्ट करेगा तो पांच दिन में कितना काम करेगा? बीस काम करेगा। नब्बे में से बीस काम हो गया, बच गया आपका सत्तर। शेष कार्य एक्स द्वारा कब पूरा किया जाएगा, यानी रिमेनिंग Work. देखो यहाँ रिमेनिंग दे रखा है। अब ये सत्तर काम ए करेगा, यानी सॉरी एक्स करेगा, तो एक दिन में पांच काम करता है, कितने दिन लेगा? चौदह दिन। ये आपका आंसर है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कह रहा है ए किसी काम का चालीस प्रतिशत बारह दिन में कर सकता है। चालीस प्रतिशत आपका दो बटे पांच, साठ प्रतिशत तीन बटे पांच, यानी ए है वो चालीस प्रतिशत यानी दो बटे पांच किसी काम का बारह दिन में कर सकता है ए, तो ए पूरा काम कितने दिन में करेगा? आप कहेंगे तीस दिन में। कैसे निकालेंगे? बारह गुणा पांच बटे दो, दो छिके बारह, छह पंजे। ऐसे ही बी दे रखा है, बी किसी काम का तीन बटे पांच भाग कितने दिन में पूरा कर सकता है? पंद्रह दिन में। बी पूरा काम कितने दिन में करेगा? देखो तीन पंजे पंद्रह, पाँव पाँव पच्चीस दिन में, पंद्रह गुणा पांच बटे तीन। देखो अब यहाँ आ गया, ए किसी काम को तीस दिन में कर सकता है, बी पच्चीस दिन में कर सकता है। तो कुल काम निकालने के लिए इनका एलसीएम ले लो, तीस तिया नब्बे, तीस पंजे एक सौ पचास और पच्चीस छिका एक सौ पचास। अब कह रहा है दोनों दस दिन काम करते हैं। देखो एक दिन में कितना काम करेंगे? ग्यारह, और दस दिन में टोटल एक सौ पचास था, एक दिन में ग्यारह काम किया, दस दिन में किया एक सौ दस, बच गया कितना? चालीस।
C complete the remaining work alone in चार डेज, यानी सी ने ये चालीस काम चार दिन में पूरा कर दिया, तो सी का एक दिन का काम कितना हो गया, चालीस बटे चार, आप कहेंगे दस। अब कह रहा है ए बी और सी एक साथ समान कार्य का अट्ठाईस प्रतिशत भाग, यानी समान कार्य कितना है एक सौ पचास, इसका अट्ठाईस प्रतिशत अट्ठाईस बटे सौ हो गया। अब तीनों मिलकर देखो, तीनों का एक दिन का काम क्या है, इसका एक दिन का काम पांच है, इसका छह है, इसका दस है, पांच और छह ग्यारह, ग्यारह और दस इक्कीस, यानी एक दिन का काम इक्कीस हो गया। कितने दिन में करेंगे, इतने दिन में। अब इसको काट दो, पचास दूनी सौ, पचास दिए तीन सत्ता इक्कीस और सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, यानी आपका आंसर आ गया दो दिन। नेक्स्ट है, ये कह रहा है A is as efficient as B and C together, यानी जो ए की अक्षमता है वो बी प्लस सी इन दोनों की अक्षमता के बराबर है, यानी इनकी अक्षमता का अनुपात एक अनुपात एक है। और वर्किंग टुगेदर यानी एक साथ कार्य करते हुए ए एंड बी एक काम को छत्तीस दिन में, यानी ए प्लस बी है वो किसी काम को छत्तीस दिन में पूरा कर रहे हैं और सी अकेला साठ दिन में पूरा कर रहा है। देखो एलसीएम आ गया इनका एक सौ अस्सी, छत्तीस पंजे और आठ तीन। अब यहां से ये देखो भाई A B A plus B plus C है। अब कह रहा है ए प्लस सी ने काम किया दस दिन, क्या मैं ए प्लस सी की मुझे अक्षमता पता है? ए की पता है एक है, क्या मुझे सी की अक्षमता पता है? नहीं, लेकिन मैं इन दोनों का यूज करके निकाल सकता हूं। यहां देखो ये एक दिन का काम है और एक दिन का काम ही आपकी एफिशिएंसी होती है। देखो एक दिन का काम दोनों का आठ है, यानी इसका पांच है, इसका तीन है, तीनों का ए बी और सी तीनों का एक दिन का काम आठ है, लेकिन यहाँ पे तीनों का एक दिन का काम कितना है, दो ही है। और आप कह रहे हैं कि और इनकी क्षमता बराबर है, यानी ये चार होगा तो ये चार होगा, हो गया आपका बट बंटवारा। भाई टोटल आठ आना चाहिए और इसके अकॉर्डिंग कह रहा है ए की क्षमता बी प्लस सी के बराबर है। यहां से देखो ए बी सी आपका आ गया, ए की क्षमता चार है, सी की यहां से सी की तीन आ गई, और जो बी है चार चार आठ था, बी का आपका एक बच गया, यानी ये इनकी अक्षमता आ गई, एफिशिएंसी की रेशो आ गई। अब कह रहा है ए और सी ने दस दिन काम किया, ए और सी, इसका चार है एक दिन का काम, इसका तीन है, तो सात है, दस दिन काम किया तो सत्तर काम हो गया, एक सौ अस्सी में से सत्तर हो गया, एक सौ दस बच गया। अब क्या कह रहा है, बी अकेला शेष कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा। बी का एक दिन का काम एक है तो एक, एक सौ दस काम कितने दिन में करेगा, एक सौ दस दिन में ही करेगा। भाई एक दिन में एक रोटी खाता है, एक सौ दस खानी है, कितने दिन लेगा, एक सौ दस दिन लेगा।
ये कह रहा है भाई जो ए है, A is F as efficient as B and C together, working together A and B can complete a work in 36 days and C alone can complete it in 60 days. तो ए और सी 10 दिन के लिए काम करते हैं तो बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। देखो यहाँ पे हमें दे रखे हैं भाई जो ए की अक्षमता है वो बी प्लस सी की अक्षमता के बराबर है, इनकी एफिशिएंसी या फिर बात में अक्षमता की, और एक साथ काम करके ए प्लस बी किसी काम को 36 दिन में कर सकते हैं, सी अकेला 60 दिन में। एलसीएम की बात करें 180 आ जाएगा, छत्तीस पंजे एक सौ अस्सी और साठ ये एक सौ अस्सी। अब कह रहा है ए और सी ने एक साथ काम किया। देखो यहाँ से ए और सी से मैं कैसे काम करूँ, मुझे ए और सी की क्षमता नहीं पता, यानी ए की पता है मुझे भाई एक है, लेकिन यहाँ पे ए और बी की 5 है, सी की 3 है, मैं पता नहीं कर सकता। लेकिन मुझे ये पता है कि भाई यहाँ पे तीनों की अक्षमता 8 है और यहाँ पे तीनों की अक्षमता 2 है, तो इस अक्षमता को बराबर करने के लिए इनको 4 से गुणा कर दो, यानी ये चार रेसो चार आ जाएगा। अब यहाँ से हम निकाल सकते हैं A ratio B ratio C. देखो ए 4 है क्योंकि दोनों की क्षमता, अब तीनों की जो ए बी सी है तीनों की यहाँ भी 8 है यहाँ भी 8 है, तो बी आपका है, देखो सी दे रखा है 3, तो 4 और 3 7 और टोटल आपका 8 है, तो बी 1। अब कह रहा है ए और सी ने 10 दिन काम किया, मुझे बताओ ए और सी एक दिन का काम इनका 7 है, 10 दिन में कितना काम करेंगे, तो आप कहेंगे 70। टोटल काम 180 था, 70 इन्होंने कर दिया, बच गया 110 काम। अब ये कह रहा है शेष काम बी पूरा करेगा, बी का एक दिन का काम 1 है, तो बी कितने दिन लेगा, 110 दिन। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कह रहा है 25 आदमी किसी काम को 60 दिन में कर सकते हैं, 25 इंटू साठ कुल काम हो गया। एक आदमी एक दिन में एक काम करेगा तो 25 आदमी कितना काम करेंगे, 25 करेंगे। भाई एक आदमी ने एक ही किया, 25 आदमी ने 25 किया एक दिन में, 60 दिन में काम पूरा कर दिया, तो इतना काम था। अब कह रहा है उन्होंने काम शुरू किया और 10 आदमी छोड़ गए एक्स दिन काम करने के बाद, यानी काम यही हुआ है। अब क्या किया है, इन 25 लोगों ने एक्स दिन काम कर लिया, फिर क्या हुआ, यानी इतना काम हो गया। अब क्या हुआ आपका, 10 आदमी चले गए, यानी बच गए आदमी 15, और जो आपके दिन है, दिन कितने बचे हैं, देखो टोटल कह रहा है काम 80 दिन में खत्म हो गया, तो 80 में से एक्स दिन वहाँ लग गए तो बच गए 80 माइनस एक्स दिन। भाई टोटल मान लो 100 थे, 30 यहाँ लग गए तो बच गए 70। ये 70 कैसे निकाला है, 100 माइनस 30। अब इसको सोल्व कर लो, 1500 इज इक्वल टू पच्चीस एक्स प्लस बारह सौ माइनस पंद्रह एक्स। देखो 25 में से 15 गया आपका दस एक्स बच गया और इस साइड 300 बच गया, तो जो एक्स है वो इसका मान आ गया 30। यही आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कह रहा है भाई जो ए बी सी है इसकी एफिशिएंसी का अनुपात सात अनुपात पाँच अनुपात चार, एक साथ काम करके वे किसी काम को 35 दिन में कर सकते हैं। तो सबसे पहले मुझे कुल काम बताओ कितना होगा। कुल काम आप बताओगे भाई 7 और 5 12 और 4 16, एक दिन में 16 किया क्योंकि एफिशिएंसी एक दिन का काम है, और 35 दिन में पूरा कर दिया, तो 80 और सोलह पंजे अस्सी, आठ सोलह तीन अड़तालीस और आठ छप्पन, पाँच सौ साठ हो गया। अब कह रहा है ए और बी अट्ठाईस दिनों के लिए एक साथ काम करते हैं। देखो ए और बी, ए और बी का एक दिन का काम कितना है? बारह, इन्होंने अट्ठाईस दिन काम कर दिया, तो बारह अट्ठे छियानवे, नौ चौबीस, चौबीस और नौ तैतीस, बच गया कितना? चार, दो सौ चौबीस। ये कह रहा है ये काम सी द्वारा कितने दिनों में पूरा किया जाएगा? भाई दो सौ चौबीस काम करना है, सी का एक दिन का काम चार है, तो आप कहेंगे छप्पन दिन में, ये आपका आंसर है। इसका जो सेकंड मेथड है और वो देखो, वो कह रहा है यदि मैं कुल काम का भाग निकाल लूं, देखो कुल काम तो आपका इतना ही रहेगा भाई, सोलह आदमी पैंतीस दिन में कर रहे हैं, सॉरी सोलह इनका ये है, ए इनकी जो रेशो है सात रेशो पाँच रेशो चार, यानी इनकी जो एफिशिएंसी है, यानी एक दिन का काम इनका सोलह है, पैंतीस दिनों में इन्हें पूरा कर दिया। अब मुझे बताओ भाई ए और बी ने अट्ठाईस दिन में कितना बाकी किया होगा? ए और बी इनका एक, ए और बी का एक दिन का काम बारह, सात और पाँच बारह, अट्ठाईस दिन का दिया नहीं इतना, तो कुल काम का कितना भाग कर दिया? सौ इंटू पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस, सत्तू पंजो पैंतीस और चार तीन बारह, चार चौके सोलह, चार तीन बटे पाँच बच गया। काम का तीन बटे पाँच भाग उन्होंने कर दिया, तो बचा कितना? आप कहोगे दो बटा पाँच भाग। देखो काम था सोलह गुणा पैंतीस, इसका दो बटा पाँच भाग बच गया। ये काम किसने पूरा किया है? ये सी के द्वारा। सी का एक दिन का काम चार है, पाँच सत्ता पैंतीस, चार चौके सोलह, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन, ये आपका आंसर है। या ऐसे कर लो या ऐसे कर लो। नेक्स्ट है, ये कह रहा है एक निश्चित काम करने के लिए जो ए बी सी है इनकी अक्षमता सात रेसो पाँच अनुपात छः है। एक साथ काम करते हुए वे किसी काम को पैंतीस दिन में पूरा कर सकते हैं, यानी कुल काम कितना हो जाएगा? आप कहेंगे सात और पाँच बारह और छः अठारह गुणा पैंतीस, अठारह पंजे नब्बे और अठारह तीन चौवन और नौ तिरसठ, छः सौ तीस। अब कह रहा है बी और सी ने इक्कीस दिनों के लिए एक साथ काम किया। जब बी और सी में ग्यारह करेंगे, इक्कीस दिन में कितना करेंगे? आप कहेंगे दो सौ इकतीस, तो काम बच कितना गया? नौ, और ये नौ और ये तीन, यानी तीन सौ निन्यानवे काम बच गया। अब ये काम शेष ए ने पूरा किया है, तो कितने दिन में पूरा किया करेगा? एक का एक दिन का काम सात है, सत्तू पंजो पैंतीस और सात सत्तू उनचास, यानी फिफ्टी सेवन। या फिर और मैंने बताया था कितना भाग कर लिया वो निकालो। देखो कुल काम अठारह इंटू पैंतीस था, अब बी और सी ने इक्कीस दिन काम किया है, यानी ग्यारह गुणा इक्कीस काम किया है। अब सात या इक्कीस सत्तू पंजू पैंतीस, यानी तैंतीस बटे नब्बे काम इन्होंने कर लिया। बचा कितना? एक में से घटा दो, नब्बे में से तैंतीस गई, आप कहेंगे सत्तावन बटे नब्बे काम बच गया। अब जो ये सत्तावन बटे नब्बे काम बचा है ये किसका बचा है? आप कहेंगे अठारह इंटू पैंतीस, क्योंकि टोटल काम तो यही था। और अब ये काम किसका करवाना है? ए से। ए का एक दिन का काम सात है, तो अठारह पंजे नब्बे, पैंतीस से पैंतीस गया, आपका आंसर आ गया फिफ्टी सेवन। नेक्स्ट है, ये कह रहा है ए इज़ चालीस percent more efficient than B, देखो चालीस प्रतिशत आपका होता है दो बटे पाँच। यदि मैं बात करूँ भाई कोई किसी से चालीस परसेंट ज़्यादा है तो पहला यदि पाँच है तो इसका चालीस परसेंट दो होगा, यानी वो सात होगा, और चालीस परसेंट कम है तो पाँच ये था, इसका चालीस परसेंट दो था, यानी वो तीन होगा। तो देखो ए है चालीस परसेंट ज़्यादा एफिशिएंट है बी से, यानी बी पाँच है तो ये सात है, और सी है वो बीस परसेंट लेस एफिशिएंट है, बीस परसेंट होता है एक बटे पाँच, यानी ये पाँच है तो इसका बीस परसेंट एक होगा और इससे एक कम यानी चार, तो ये पाँच है तो ये चार। अब कई क्वेश्चन में आपका ऐसे भी बन सकता है भाई ये दो रेसो तीन बन गया, फिर ये आपका पाँच रेसो चार बन रहा है, तो उस केस में क्या करना है आपको, जो ये खाली जगह बच गई इसमें इनके पड़ोसी भर दो। देखो इसका पड़ोसी तीन है, इसका पड़ोसी पाँच है, और इनको गुणा कर दो, दस रेसो पंद्रह रेसो बारह, ये इसकी रेसो आ जाएगी फिर, क्योंकि यहाँ पाँच था यहाँ चार था तो इसलिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी। अब कह रहा है एक साथ काम करके पंद्रह दिन में काम खत्म कर सकते हैं, सात और पाँच बारह और चार सोलह इंटू पंद्रह, इतना काम कुल काम आ गया। अब कितने दिनों में बी अकेला पिचहत्तर परसेंट काम खत्म करेगा, तो पिचहत्तर बटे सौ यानी तीन बटे चार। किसको काम करवाना है अब बी को, बी का एक दिन का काम पाँच है, पच्चीस या पिचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, चार चौके सोलह, पाँच ये पंद्रह, चार तीय बारह, बारह तीय छत्तीस। नेक्स्ट है, ठीक है भाई ए और बी हैं और सी भी है क्या, हाँ सी भी। Efficiency of A is three times of B and efficiency of B is twice of C, यानी इसकी एक है तो इसका दो गुना इसकी एफिशिएंसी है और इसका तीन गुना इसकी एफिशिएंसी है, और एक साथ मिलके, अच्छा बी अकेला कह रहा है, बी अकेला यानी कुल काम हमारा निकल जाएगा यदि हमें ए का दे रखा हो, बी का दे रखा हो, सी का दे रखा हो, किसी दो का दे रखा हो, तीनों का दे रखा हो, भाई ये इतने दिन में करते हैं। देखो बी अकेला काम को दो पंद्रह दिन में कर सकता है, एक दिन में दो काम किया, पंद्रह दिन में पूरा किया, तो काम था कुल तीस, तो कितने दिन में ए और सी करेंगे, देखो ए और सी का एक दिन का काम सात है तो तीस बटे सात है। नेक्स्ट है, देखो ये कह रहा है A takes three times as long as B and C together, A है और बी प्लस सी, यानी हमें टाइम दे रखा है कि ये तीन गुना टाइम ले रहा है इनसे, और कह रहा है बी है वो चार गुना टाइम ले रहा है ए और सी से, यानी इसका एक टाइम है तो इसका चार टाइम है। यदि मैं बात करूँ अक्षमता की या एफिशिएंसी की, जो टाइम और एफिशिएंसी है वो उल्टे होते हैं, यानी एक रेसो तीन आ गया और ये एक रेसो चार आ गया, क्योंकि जो जितना स्लो होगा वो उतना ही ज़्यादा टाइम लेगा। अब यहाँ पे मुझे बताओ, यहाँ पे इनकी अक्षमता चार है, यहाँ पे इनकी अक्षमता पाँच है, बंदे तो वही तीनों हैं, वहाँ पे चार है वहाँ पे पाँच है, तो क्यों ना अक्षमता मैं बराबर कर लूँ, तो इसको पाँच से गुणा कर दो, इसको चार से, देखो ये पाँच आ गया, ये पंद्रह आ गया, टोटल आपकी अक्षमता बीस आ गई, ये चार आ गया, ये सोलह आ गया, टोटल बीस आ गई, बस आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया। अब यहाँ देखो ए की अक्षमता पाँच है, सी की बी की अक्षमता चार है और सी की क्षमता बच गई ग्यारह, क्योंकि तीनों की बीस है। अब कह रहा है तीनों एक साथ काम करते हुए चौबीस दिन में पूरा काम कर लेते हैं। जब एक साथ काम करेंगे तो एक दिन में बीस करेंगे, चौबीस दिन में काम पूरा कर लिया। अब कह रहा है ए अकेले कितने दिन लेगा, ए का एक दिन का काम पाँच है, तो पाँच चौके बीस, चौबीस चौके छियानवे दिन, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट है, ये कह रहा है ए और बी एक साथ मिलकर किसी काम को तीन दिन में कर सकते हैं। उन्होंने काम स्टार्ट किया किंतु दो दिन के बाद बी छोड़ गया। अच्छा मुझे बताओ भाई, ए प्लस बी है वो तीन दिन में पूरा काम कर रहे हैं, दो दिन उन्होंने काम पूरा किया, दो दिन काम किया तो कितना भाग कर लिया? आप कहोगे दो बट्टा तीन भाग तो कर लिया भाई, टोटल तीन दिन में कर रहे थे, दो दिन काम किया, दो बटा तीन भाग कर लिया, तो बचा कितना? तो एक में से दो बटा तीन घटा दो, आपका एक बटा तीन आ गया, या तीन में से दो भाग कर लिया, एक भाग बच गया। तो ये काम कह रहा है अब, work is completed after two more days but after two days B left the work, यानी बी छोड़ गया तो बचा हुआ काम ए ने किया है, यानी ए एक बटा तीन काम दो दिन में कर रहा है, तो ए पूरा काम कितने दिन में करेगा? आप कहेंगे तीन गुणा दो छः दिन। अभी आपका पहले वाला क्वेश्चन हो गया भाई, ए और बी हैं वो किसी काम को तीन दिन में कर रहे हैं, ए छः दिन में, बताओ बी कितने दिन में पूरा करेगा? तीन दूनी छः, छः कम छः, ए की एफिशिएंसी ए एक है, ए और बी की दो है, यानी एक एक आ गई। अब कितने दिन में करेगा? छः बटा एक छः। या फिर यहाँ तक आपको आइडिया लगा लेना था कि देखो दो आदमी किसी काम को आधे समय में कर रहे हैं और एक आदमी उसको उतने समय में कर रहा है, मान लो ए छह दिन में कर रहा है, ए किसी काम को दस दिन में कर रहा है और दोनों मिलके पांच दिन में कर रहे हैं, तभी पॉसिबल है जब बी भी दस दिन में करे। तो यहाँ से आते ही छः और तीन देखते ही आपको आइडिया लगा देना था कि दूसरे वाला का आंसर भी छः आएगा। नेक्स्ट ये कह रहा है ए बी सी किसी काम को छः, बारह और पंद्रह दिन में कर सकते हैं। एलसीएम ले लो इनका साठ, दस, बारह पंजे साठ, पंद्रह चौके साठ। कह रहा है एक बटे आठ काम खत्म हो गया तो सी चला गया, तो रेस्ट ऑफ द वर्क जो बचा हुआ काम है यानी साठ है, इसका एक बटे आठ खत्म हो गया तो बच गया कितना? सात बटे आठ, एक में से घटा दो। अब कह रहा है सी चला गया यानी सी है ही नहीं और बचा हुआ काम ए और बी ने पूरा किया है, ए और बी का एक दिन का काम पंद्रह है तो कितने दिन में करेंगे? पंद्रह चौके साठ, चार दूनी आठ, यानी सात बटे दो दिन में। नेक्स्ट है ये कह रहा है देखो अब मैंने बताया था आपको M one D one T one by W one, M two D two T two by W two. ये कह रहा है ए है आधा काम करता है बी के थ्री फोर्थ टाइम में, यानी ए और बी मान लो भाई, ये मान लो ए एक, एक दिन में ए काम करता है, बी एक दिन में बी काम करता है, यानी इनकी एफिशिएंसी ए और बी मान ली मैंने। अब कह रहा है ए है वो आधा काम करता है, देखो ये बी दो काम करेगा तो ये एक, क्योंकि बताया है डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू हो गए। अब समय की बात कर रहा है वो, A does half as much work in B in three fourth of the time, यानी तीन बटे चार समय में बी के, यानी बी आपका चार दिन ले रहा है तो ये तीन दिन लेगा। भाई चार का ही तीन बटे चार क्या होता है? तीन, इसका तीन बटे चार कहने का मतलब वो चार है तो ये तीन है। अब इसको काटो दो, और ए बाई बी मैंने एफिशिएंसी मानी थी तो ये दो बटा तीन आ गया आपकी एफिशिएंसी।
और दोनों मिलकर काम को अठारह दिन में कर रहे हैं, तो एक दिन में दोनों का काम पाँच है, अठारह दिन में पूरा कर दिया तो कुल काम नब्बे था। तो बताओ बी कितने दिन में करेगा? बी का एक दिन का काम कितना है? आप कहेंगे बी का एक दिन का काम तीन है, तो बी कितने दिन में लेगा? तीस दिन। और ए का आता ए कितने दिन में लेगा? तो नब्बे बटे दो, पैंतालीस दिन। नेक्स्ट है, ये कह रहा है, देखो ये भी वही क्वेश्चन है, A B, A does half as much as work as B in one by third of time taken by B. इसका भी काम दो है, इसका आधा है, लेकिन टाइम है इसका तीन है और इसका एक बटा तीन है, यानी जो इतना वो टाइम ले रहा है इसका एक, एक बटा तीन, एक बटा तीन का मतलब वो तीन ले रहा है तो ये एक, यहाँ से एफिशिएंसी निकल जाएगी तीन बटे दो। और दोनों मिलकर काम को दस दिन में कर रहे हैं तो कुल काम आपका कितना है? देखो इसका एक दिन का काम तीन है, इसका दो है तो पाँच है, दस दिन में पूरा कर दिया तो पचास। अब बताओ बी अकेला कितने दिन में करेगा? देखो बी का एक दिन का काम दो है तो बी करेगा ट्वेंटी फाइव डेज में। या फिर इसका एक और मेथड है वो और देखो, ये कह रहा है ए है वो आधा काम कर रहा है बी के वन थर्ड टाइम में, ए पूरा काम कितने दिन में करेगा? तो आप कहेंगे one by third by one by two, ये ऊपर पलट के दो बटा तीन आ जाएगा टाइम में। यानी ए और बी जो टाइम की रेशो है इनकी, देखो ए है वो बी के दो बटा तीन समय में पूरा काम कर रहा है, यानी बी अपना पूरा काम एक समय में करेगा तो ये इसके दो बटा तीन समय में करेगा। यहाँ से इनका दो अनुपात तीन आ गया, तीन उस साइड चला जाएगा, और जो एफिशिएंसी है वो उल्टा होता है तीन अनुपात दो। तो यानी या ऐसे निकाल लो या आप ऐसे निकाल लो। नेक्स्ट है, ये कह रहा है, देखो ये क्वेश्चन हमने कर लिया उनचास और आई थिंक ये सैंतालीस और उनचास क्वेश्चन एक ही है, इसका तीस आंसर आया था। नेक्स्ट है पचास, ये कह रहा है तपस और Mihir, Tapas work twice as fast, यानी दो गुना काम करते हैं इससे मिहिर से। Both of them complete work in बारह दिन, तो कुल काम कितना हो गया तीन इंटू बारह छत्तीस। तो तपस अकेला कितने दिन में करेगा? छत्तीस बटे दो अठारह दिन में। एफिशिएंसी है भाई, ये इसे दो गुना फास्ट है, तीन गुना फास्ट है, पाँच गुना फास्ट है, तो जिससे है उसको एक मान लो, अब दो गुना है तो दो, तीन गुना है तो तीन। अब दोनों मिलकर इतने दिन में कर रहे हैं तो एफिशिएंसी मतलब एक दिन का काम, एक दिन का काम इतना है, बारह दिन में खत्म कर दिया तो कुल काम छत्तीस था। अब ये अकेला करेगा तो एक दिन में दो ही करेगा तो अठारह दिन में पूरा होगा, ये अकेला करेगा तो छत्तीस दिन में पूरा होगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी हम करेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।